दोस्तों Castrol Fund एप्लीकेशन को लेकर के जितने भी आप लोगों के डाउट हैं, सारे आज की इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। देखो, सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, इस एप्लीकेशन के अंदर मैं यार लॉगिन कर रहा हूँ। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे नीचे जो भी मुझे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि मान के चलो मैंने लॉगिन किया हुआ है इस एप्लीकेशन के अंदर, यहाँ पे मैं प्रोडक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ या फिर पे टैक्सेस पे क्लिक कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मुझे पे Tax करने का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ से बैक कर रहा हूँ तो एंटर द प्लेटफॉर्म पे क्लिक कर रहा हूँ, फिर भी यहाँ पे लिखा लिखा आ रहा है कि आपको सबसे पहले यहाँ पे Tax पे करना है, ठीक है। लेकिन मैं और जो नीचे ऑप्शन आ रहे हैं उन पे भी क्लिक कर रहा हूँ, तो भाई डायरेक्टली मुझे सिर्फ यही नोटिस आ रहा है पे टैक्सेस का, मेरे पास इंटरफेस खुल रहा है ये वाला। तो भाई आज की इस वीडियो में इस चीज़ से रिलेटेड इसका सॉल्यूशन बताऊंगा और जिन लोगों के पैसे इसके अंदर फंसे हुए हैं उनको भी रिकवर करने का मैं सॉल्यूशन बताऊंगा, किस तरीके से आप लोग अपने पैसे रिकवर कर सकते हो। सबसे पहले तो एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा भाई, इस टाइप की अगर कोई भी एप्लीकेशन आ रही है, ठीक है, आप लोगों को सबसे पहले तो कोई ज़्यादा लालच के चक्कर में नहीं पड़ना है। मान के चलो इसके अंदर एप्लीकेशन के अंदर एक छोटा प्लान है जो कि है चार सौ पाँच सौ रुपये का, उसके अंदर इन्वेस्ट करो ओनली, या फिर दूसरा प्लान एक बार ही आप लोगों को इन्वेस्ट करना है ओनली। कुछ लोग क्या करते हैं कि ज़्यादा लालच के चक्कर में भाई दो दो, जैसे उनको लगता है कि एप्लीकेशन चलेगा, काफ़ी दिन हो गए हैं इस एप्लीकेशन को मार्केट में, इसका मतलब काफ़ी काफ़ी लोग जो हैं वो सोचते हैं कि एप्लीकेशन और ज़्यादा चलेगा, तो वो लोग अपनी जो रिचार्ज करने की या फिर इन्वेस्टमेंट करने की वो है क्षमता, उसको बढ़ाते जाते हैं, वो और ज़्यादा लालच के चक्कर में और ज़्यादा इन्वेस्ट कर देते हैं। तो भाई मेरा ये मानना है कि किसी भी एप्लीकेशन के अंदर सिर्फ एक या दूसरा, इन दो प्लानों में से बाई करो और सिर्फ एक बार ही प्लान बाई करो, बार बार प्लान बाई मत करो। मान के चलो आपको उसके में से प्रॉफिट निकल गया, आप लोग सोच रहे हो और प्रॉफिट कमाने की, तो भाई ऐसा बिल्कुल भी मत करना किसी भी एप्लीकेशन के अंदर। देखो अब यहाँ पे बात आ जाती है कि आप लोगों को ये Tax पे करना है या नहीं। सबसे पहले इसे ध्यान से पढ़ो कि ये क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है Castrol Fund platform घोषणा, ठीक है। बाकी यहाँ पे मैं आप लोगों को ज़्यादा डिटेल में नहीं बताने वाला हूँ। यहाँ पे नौ दस तारीख को इन्होंने बोला है कि आज दस तारीख है, इन्होंने बोला है कि दस तारीख तक आप लोगों को Tax पे करना है, तभी आप लोगों के जो withdrawal है या फिर जो आपने इन्वेस्ट किया है वो अनलॉक हो जाएगा और आप यहाँ से withdrawal निकाल पाओगे, आपका withdrawal मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लियरली बता देता हूँ आप लोगों को, ये पे, पे जो Tax करने के लिए ये आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। आप लोगों को सिर्फ एक काम करना है, जो इसके अंदर इन्वेस्ट किया है वो रिकवर करा सकता हूँ भाई, गारंटी है मेरी। देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन करते ही भाई यहाँ पे एक लॉन्ग टर्म एप्लीकेशन है, ठीक है। इसके बारे में मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। हमारे टेलीग्राम चैनल पर तेरह हज़ार नौ सौ सब्सक्राइबर ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और भाई हर एक बंदा इस एप्लीकेशन से पैसे निकाल रहा है, डेली निकाल रहा है। आज इस एप्लीकेशन को तीसरा दिन है, लॉन्च डेट भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, सॉरी दूसरा दिन है, आज दस तारीख है ना, तो दस तारीख है, ये एप्लीकेशन आठ तारीख को आई थी। तो भाई ऐसी एप्लीकेशन मैं देता रहता हूँ और भाई अपडेट भी मिलेगा। देखो सभी चीज़ों की जानकारी के लिए आप लोगों के पास जो है इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। अगर आपके पास इन्फॉर्मेशन नहीं होगी तो भाई लॉस तो आपका ऑटोमेटिक होना ही होना है। लेकिन मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर हर एक एप्लीकेशन के बारे में अपडेट देता रहता हूँ, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना और भाई इस वाली एप्लीकेशन को बिल्कुल भी मिस मत करना। मैंने वीडियो वगैरह सारा कुछ डाला हुआ है, इस एप्लीकेशन के बारे में वीडियो डाली हुई है, डी एच एल इस एप्लीकेशन का नाम है, ठीक है, इसको मिस मत करना। ये एप्लीकेशन अगर आपने उस एप्लीकेशन में जो कैस्ट्रॉल एप्लीकेशन है उसके अंदर जितना भी पैसा लगाया है ना, इसके अंदर सिर्फ आप लोगों को ज़्यादा पैसा लगाना नहीं है, आप लोगों को सेकंड प्लान बाई कर लेना है। सेकंड प्लान खरीदने के बाद आप लोगों का जो उसमें लॉस हुआ है ना कैस्ट्रॉल एप्लीकेशन में, वो सारा रिकवर हो जाएगा। बस यही कहना चाहूँगा, बाकी आप लोगों की मर्जी है भाई, आपका पैसा है, आप लोगों को जो अच्छा लगे वो आप लोग कर सकते हो। धन्यवाद।